पर आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ आदर्श जा देश में देखिये सत्ता का संग्राम अब अपने चरम पर है यानि कि लोकसभा के चुनाफ छे चरन हो चुके हैं अब किवल आखरी चरन बचा है एक जून को उस चरन के लिए मद्दान होने हैं जो जो राज बचे ह हुए हैं जो जो लोगसभाक शेत्र बचे हुए है वहाँ पर हमारी टीम पहुचने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि प्रचार कल शाम तक ही होना है और नेता भी पूरा दंखम दिखा रहे हैं इन सब के बीच नेताओं के दावे वादों को जनता किस तरीके से ले रहे हैं प कहा जाता है कि चंडीगल में जिस तरीके से विक्सित हुआ है उसी तरह अगर बाकी शहरों को विक्सित किया जाता तो शायद परिस्टे कुछ और होती लेकिन उसके बाद भी जब चुनाव आते हैं तो बहुत सारे मुद्दे चंडीगल को लेकर उठाए जाते हैं हर पार क्या दावेवादे हैं उस सब कुछ जानने और समझे कि हम कोशिश करेंगे अपने इस खास कारिक्रम सत्ता के संग्राब में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है अमरुजाला.com पर सर आप लोगों से मैं चर्चा की शुरुआत करूँगा क्यों कि किरन खेर जी यहां कि कभी नहीं हुए थे बीच साल तकरीबन तकरीबन पॉन बंसल जी यहां से रहे कॉंगरस के कई मुद्धे जो उनसे भी नहीं हल हुए हो भी किये गए साइकल ट्रैक्स बने हॉस्पिटल्स के अंदर डॉक्टर्स की सीटें बढ़ाए गई पचास से डेट सो तक की गई बत सब्सक्राइब को देखते हुए क्योंकि चंडीगड में जनसंख्या बढ़ रही है लेकिन पानी की शौटज हो रही थी तो ट्वंटी नाइन एम जेटी पानी जो है वह बगड़ा से अलग से लाया गया इस तरह से बहुत सारी विगास के काम हैं जिसके उपर हमने ध्यान हैं विग अचारी यहां के लोकल अमीदवार हैं हमारे बहुत देर से मांड थी के लोकल उमीदवार चाहिए कि यहीं पर बढ़ा ही कि यहीं पर बड़े हुए यहीं पर उन्होंने सिय का अपना पूर्स पंप्लीट किया और स्थी एशाखी काम करना शुरू किया उसके बा लेकिन हमारी डिमांड बहुत देर से थी कि हमारे लोकल केंडिडेट चाहिए और संजे टेंडन सक्षम केंडिडेट हैं मोदी जी का नेत्रितव और संजे टेंडन का यहां से परदेश परवक्ता भाजपा चंदिगर्ड चंदिगर्ड में बहुत सारे कारे हुए जैसे हमारे बड़े भाई दिलो जी ने बताया चंदिगर्ड में आप देखे ई-बसी आई है स्मार्ट बाइक्स आई है एक ब्यूटिफिकेशन के अगर हम लोग बात करें तो बर्ड पार्क यहां पर बना है एर फोस यहां पर म्यूजियम बना है उसके बाद मेट्रो यहां पर आ रही है जो बहुत जरूरी है क्योंकि शहर में 11-12 लाग जो है वो रिजिस्टर्ड व है वो भाजपाने आके आप देखेंगे कि 90% वो चुका है और 10% जो रह गया है वो भी अगले एक देट महीने में हो जाएगा तो कुछ यह वाले मुद्दे हैं चंदीगर में जिनके ओपर काम किया जा रहा है यूद के ओपर काम किया जा रहा है आई टी पाक जो है उसको अच्छी तरह से ड्वेलप करने की बात अभी हम लोग ने अपने मैनेफेस्टों में भी रखी है ताकि यूद जो है उसको बाहर जाके जॉब्स जो है वो ना लेनी पड़े चंदीगर के बीच में यूद को है जो लोकल जॉब्स मिल जाए यह मुद्द है जॉब को लेकर सिरफ जूड बोल रही है कि उन्होंने विकास के बहुत काम कराए है अब ऐसा है देखने में है पिछले दस सालों से पिछले दस सालों से MP इनका था बीजेपी के था आज जो संजय टंदेंजी चुनाव लड़ रहे हैं चलिगण में वो पार्टी के अध्यक्ष रहे अध् इतना कुछ होते हुए भी इनके काम नहीं हो पाए तो आगे मुझे नहीं लगता अगर जी जाते हैं तो कोई काम करेंगे और यह है और आगे चलिगण में विकास होना बहुत जूरी है हम लोगों ने पानी फ्री किया इन्होंने अब्जेक्शन किया तो इसी साब से बहु हो गए होती है लेकिन एक भी मुद्धा पिछले साल में ने हुआ जैसे फ्रीहोल्ड से लीजूल्ड से प्रीहोल्ड का था मालिकानाहक का था खूरे का धेर का था इंड्स्टिल आरया का था चन्डिर हौसिंग बोड्ड के जो फ्लैट्स के मुद्धे हैं और जो चंडिर ह दूसरा पर प्रोपरटी का हो गया अब वो नया मुद्दा और लोग कितने प्रशान है आप देखो और दूसरा कहा है कि मुद्दी जी आज इकल जो सुनने में आ रहे हैं वो कितना मैं पैदा नहीं हुआ मैं अवत्र हुआ हूँ परकट हुआ हूँ अगर आप इंडिया गठमंदर ना इस पर आगया पावर में आगया तो राम मंदर के उपर ब्लडोजर चला देंगे आप सो बना रहे हैं कि अगर मस्जिद तोड़कर मंदिर बनाई गई तो मैं वहां नहीं जाओंगा नहीं देखो जब मस्जिद टूटी थी सब ने उसका ब्रोद करते हैं मस्जिद टूटी नहीं चाहिए एमी केवली सुप्रीम कोट के फैसले के बाद जो भी होता वह ठीक था मस सब्सक्राइब करते हैं मुस्लमानों को दे देंगे इस इट पॉसिबल आप आपने सुचिए पॉसिबल है इंडिया में के मेरी प्रोप्टी मेरा घर चेन के किसी मुस्लमान को को दे सकता है कोई भी सरकार तो ऐसे बिलकुल बे बन्याद के मुद्दों को क्रेट करना और डर का महल पैदा करना हम 6% को आप 14% से डरा रहे हो वह गलत वात है वह संजय टंडर से मेरी को दुश्मन ही नहीं है संजय जून हमारे भी दोस्त है बहुत बड़ी दोस्त लेकिन करनी सम kaf кровh दो यह साथ है कि पंजाब में यह दे हैं इन्हों नहीं आप आरह न रहा है यह कह रहे हैं कांग्रेस नुबो किया है एग ये बंच उली नहीं यह बात क्लियर की कि जैसे अमेरिका के अंदर रूल है इंडिया के अंदर भी रूल होना चाहिए कि जो है इन हेरिटेज लगना चाहिए जिस से 55 परसेंट जो है वो गौर्मेंट वापिस ले लेगी और उसको दूसरों में बंटेगी यह तो सैंपतर होताने का उसके ब का ब्यान भी है और चंदीगट में यह कठे हैं और पंजाब में बिलकुल लग लग है अभी आप देखे केजरिवाल जी ने अभी 2018 में क्या ब्यान दिया था कि जो अपने राजीव गांदी जी है उनका भारत रतन वापिस लेना चाहिए आज यह बिलकुल कठे होके चल र सबसे पहले तो डिबेट शुरू है 15 मिनिट हो गए है और बीजेपी वाले को आपने दो मौके दे दिए और दो तीन प्रवक्ताओं को दे दिए सबसे पहले मैं आप मुझे बोलने नहीं देगे अच्छा सुनिये सबसे पहले कि संडेटन की आदिल मसीर को लें तो घंद्र की हत्या किया है उन्हों कि चंडीड की लोग ऐसे लोगों को लें आना चाहते हैं यह वो चंडीड के लोग साफ सुथ्रे सटेयर लोगों को पड़े लिखे लोगों को जिनके नाम पर डिफेंस पे किताबे लिखी गई है इंटरेंशनल न, कोई बाग नहीं है तो दस साल पार्लेमेंट पर रह चुके है जिनको पार्लेमेंट में धियान से मोदी zap सुनते हैं और उसको एप्रिशेट करते हैं क्या आप ऐसे इंसान को लेकर आना चाहते हो दूसरी बात भाजपा ने पिछले 19 में 56 वादय किया थे मेरे पास चार शीट भाजपा के खिलाफ मैं आपको देता हूं इसमें से एक भी वादा पूरा नहीं हुआ जीरो स्कोर है किर मुझ मुझे परिफिटे 56 में एक एक पि हमने कमेंटरी कर दोड़ा हैं कोई वादा पूरा नीए अभी आप ने क्या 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 किया आप ने सुन न करेंगे पीचर 10 साल में कुछ नहीं हुआ तो इस दिए साल करेगी और विश्वास इंप लिए जो जो कानून चंडिगड के विकास के लिए उसको सुलो कर रहे हैं धीरे कर रहे हैं उन सारे कंडूनों को बज़ा जाएगा और नया गुवर्णनस मौडल चंडिगड में लाया जाएगा जिसे इसका विकास हो सके मैं ये कह रहा था बिप 15 साल पहले ये बीश साल पहले जो हमने डाकूमेंट दी थे पॉर्ण मंसल देए है यह हमारे मुद्दे हैं वे पारियों के मुद्दे अगर सारे वो वापिस लेके देख ले हैं पाउन बंसल जी के टाइम पे भी सॉल्व नहीं हुए और इस वक्त भी सॉल्व भी हुए चंडीगड में सॉल्व करना MP के बसका ही नहीं है चाहे तिवाडी साहब करें है यहां गुर्णर रूल है गुर्णर के पास फाइल जाती है वह एम उच्चों के बास जाती है दो दो साल वापिस नहीं आती हमारी जितनी डिमांड यहां पे पहले तो ऐसा कोई MP आना चाहिए जो एमो एच्च से काम गरागे लाए इस लेफल पर हमने जब भी जाते हैं MP के बास मेरा गुवर्णर निमांता जब पहुन बंसल जी के सामने वो था टो प्रवाज पाटल मेरी नहीं मानता जब इसके पास गए तो उनका गुवर्णर नहीं मानता तो यह तो हमेशा यहां चंडीघड में डिवेड यही रही है कि वो नहीं मानता वो नहीं मानता लेकिन मुद्दे जब भी जाएंगे MP के पाद लेके जाएं जो है परसनल कोई ऐसा नहीं एलेक्शन एंपी की बिजाए गुवर्णर का होना चाहिए जो यहां पर काम कर सके है हम तो इसको बुका दे आओ उन्होंने हार दे थी फोटो के चालो बस यह फोटो के चाने के लिए एंपी बहुत अच्छा है अधरवाइस मेरे हिसाब से कोई वर्किंग जो है गुवर्णर के पास है वर्किंग के शुए जी सर आप आगया यह मैं थोड़ा देर से आपके पास आ रहा हूं देखिए कॉंग्रेस पार्टी का विपक्ष जानना है सर जो कह रहे हैं तो किसी पार्टी से हैं नहीं लेकिन कहना है कि एक डेकॉरेटिव पोस्ट है यहापर MP का तो चंडिगार ऐसा फसा हुआ क्यों बिर्योक्रेसी की बीच मेरे नाम जाहिद प्रेश खान है मैं महासचिम हूं कॉंग्रेस चंडिगार प्रदेश में तो ऐसा कुछ नहीं MP MP होता है यह हम जो मर्जी सोचते रहें कि नहीं है एक Member Parliament Member Parliament होता है और यह सारे Member Parliament मिनकर वहां बिलबास करते हैं सदम में किसी की एहमेत कमनी होती है लेकिन आज के दौर में ऐसा लगता है कि कोई Member Parliament है ही नहीं जो असली बात तो यह है क्योंकि दो-तीन आदमी के बस पावर्स हैं बाकि किसी का पतान लगता तो मैं य जाता हूं कि यह जो पार्लेमेंट है वह पार्लेमेंट की तरह काम करें ऐसा नहीं कि दो यह आदमी काम करते रहें अब जैसे आज की सरकाव में देख लिए आजने मोदी जी और अमिशा जी उसके लावा कोई नजल नहीं आता मैं आपको जितने भी वड़े लीडर हो नज नहinं सर अंदराइप मसलिया कैसे हो कैसे मेरा मसला है हमारे अभी यह मेरे दिय कर तरीका है उसमें दो पैर्टी जो है वो चनाव लड़ती है जो जीत किया वो देश का परदानमंत्री है वो होम मिनिस्टर है वो यह सोचता है कि मैं भारते जंता पाटी के लिए काम करूँ या कॉंकर्स के लिए करूँ हमारा तो यह सोच है कि जो अब हो रहा है ना वो बैटर नहीं हो रहा परस्टनल सी जगीर बन चुकी है हर एक आद में को चुनके लाना अच्छा देश का परदानमंत्री बने अच्छा देश का आउम मिनिस्टर बने जो सब के सुनता हो जो हमारी चोड़ी है अपने पार्लेमेंट की तो सुनता हो अपने मंत्रियों की तो सुनता हो जब को किसी की भी ने सुनता फिर कौन सा मंत्री हुआ वैल्यू नहीं आज हमारे देश में जो प्रॉब्लम यह आ रही है कि जब कॉंगर्स सरकार थी तो कोई वैल्यू थी कोई सारा ठीक था सब ठीक था जब से दस साल जो गुजरे हैं हमारे दस साल में कुछ ऐसा महसूस होने लगा जैसे वन मैं पार्टी है मैं तो उस चीज़ को खतम करें चैह सरकार किसी की वैया हमें इत्याज नहीं है लेकिन यह जो बीच में से मतलब बीजेपी आ जाए अगर बीजेपी किसी और को पीम मना दे तो मैं Resident Welfare Association का Secretary हूँ यह जो आज के दिन में चंडी यड में खुलन खुला डिक्टेटरशिप चाल रही है गुवर्नर साब कोई काम नहीं करते कोई काम नहीं होने देते देखो पिछले दस सालों में इन्होंने तीन सो करोड से ज़्यादा खर्च दिया स्मार्ट सिटी बना पैसारा और कोई पैसा कार्पोरेशन में जमा नहीं हुआ और जब खुला तो भागे गगे तो इन्होंने उसकी जो बेंक घुरंटी जमा करवाई हुई थी उसको कहते हैं इनकेश कर्वाना है बेंक घुरंटी को वो जब डैक्र divisions को पता ही नहीं कि जंता से पार्किंग का पैसा लूट लूट के अमिल जुड के खा रहे हो सर बिलकुल ऐसा है मेरा ना महेशिंदर सिंग सिद्धू है मैं पार्शद हूँ वाड नमबर दो से अभी भाई साव ने एक बात की कॉंग्रेस के परवक्ता ने यहां पे वान मैन शो है यहां हमारे देश में ऐसा चल रहा है वान मैन शो यह गांधी फैमिली का है कॉंगरेस पार्टी में one party one family जो पूरी वो एक परिवार से आज से नहीं 1947 से वो एक परिवार जो है गांधी परिवार वो परिवारवाद की पार्टी वो हमें ये चीज डेमोक्रेसी ना सिखाएं वो अपने उपर देख लें और अभी ये बात कर रहे हैं डिक्टेटरशिप की MP का फिगर है ऐसा ये अब इनसे पूछिए इनी के सांसद आज से 12-13 साल पहले on record है इनके चंदिगड के सांसद कें के मंतरी हमारे तो सांसद है इनके केंदर के उस समय के मंतरी उन्होंने कहा कि मेरी गवर्णर नी सुनता मेरे इडवाइजर नी सुनता हमारे कभी किसी सांसद ने नहीं का हमने काम करवाए हैं पिछले 10 साल काम करवाए हैं आगे भी करवाएंगे बारती जनता पार्टी और नरेंदर मोदी जी की बात करते हैं ऐसा परधानमंतरी देश को दुनिया को कभी ऐसा लीडर जो है पूरी दुनिया जिनका लोहा मानती है कि ऐसा परधानमंतरी जो ऐसा लीडर है वो एक नरेंदर मोदी है पहले ऐसे हमारे फिगरेटिव जो परधानमंतरी सो कॉल्ड होते थ बिल्कुल आपके आप जहां खड़े हैं यह पीछे यह देखिए यह स्मार्ट सिटी की बात कर देखिए यह साइकल का डॉकिंग स्टेशन है ऐसे पांच हजार सबसे और यह चंदीगर का चंदीगर का जो पब्लिक बाइसेकल शेरिंग सिस्टम है यह पूरे देश भर में स् चीजे में देख रहा हूं जब स्पार्ट सिटी में बना रहे हैं तो पार्किंग की इस पर लगी हुई है जो पार्किंग की एक उसके साथ जुड़ा इशू है जैसे अभी मेरे भाई ने विक्रम जी ने बताया कि यहां गाड़िया नंबर वेहिकल जितने नंबर और पॉबिल्टी को पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट को बढ़ाने के लिए उसको बढ़ावा देने के लिए यह जो मैं पहले बोल चुक हूँ पॉब्लिक बाइसिकल शेरिंग इसी लिए है हर चार सो तीन सो मीटर पे ऐसा डॉकिंग स्टेशन है ताकि लोगों को अपनी सो इलेक्ट्रिक बसे चंदिगड में बहुत खुबसूरत और कंवीनियन कंफोटेबल बसे हमने चलाई हैं और भी आ रही है पॉब्लिक बाइसिकल जैसे मैंने बात की तो पॉब्लिक जो अब आप सबके पास आ रहा हूं मैं थोड़ा बीच पीच में आम लोगों को भी ले आऊं जैसे आप थे मैं सबको लेकर आ रहा हूं एक बार अपना परमोच हर्मा चंदिग्ड़ कॉंग्रेस का सीनिर वाइस प्रेजिडेंट हूं इनके तमाम बात है आपकी एक मिंट एक देखिए इस शहर में सबसे पार्किंग की बहुत बड़ी प्रावलम एक तो है यह ठीक है दूसरा यहां पे क्या है एक मिंट एक मिंट या लेने दो अपने अपने मुद्बे पे सब बोल सकते हैं देखे इस पार्किंग का मुद्दा तो यहां पे डिस्टरब है यह इसके बात क्या है शहर के लोगों को जवाब मांगने होते हैं आप जवाब का अंसर दे दो 2014 में मोदी सरकार जब आई हमारे देश पे 55 लाग करोड रुपे का करजा था ठीक है जी मोदी जी कहते हैं आप तारा घंटे काम करते हैं बोलते हैं अठारा घंटे काम करते हैं सर आप सुनो ना मेरी बात को जवाब देना ना बैश्ता आज 200 अज 200 आज 250 अज 205 लाग करोड का करजा हिंदुस्तान पे है बताइए वह कैसे हो गया पंज़ाब को छोड़ो इंडिया नहां का नहीं दे सकते जवाब जवाब ले लिजे जवाब ले लिजे जवाब भाई साब पिछले दस साल में एरपोर्ट जो है वो 74 से 500 हो गए मेक्रो पांच से 20 हो गई यूनिवर्स वो 400 से 1100 हो गए मेडिकल कॉली 384 थे 700 प्लस हो गए नैशनल हाइवेस डेड लाग कि लिए यह मैं यह पताना चाहती हूं पहले तो अपने सिटी की चंडी गर को फड़ी गर बना दिया गया है हर जगा पे फड़ी ही फड़ी है और उन फड़ीयों वालों से पैसे लिए जाते हैं कौन लेता है मुझे नहीं पता दूसी बाद दूसी बाद जो है प्रीस एक में चुपक सालिया हमारे पानी के बिल बढ़ा दिया है 75 रुपए में हमने कूल आउच बाते थे एफिसेंटली अब हम 255 में उठाते हैं हम लोग गरीब हम पेंशनर हैं हम लोग कहां जाए फिर यह दस साल में अगर इन्होंने कोई भी रूल नहीं बनाया कि मेरे भाई चार है चारों इसक्टर में रहते हैं उनकी प्रॉपर्टियों के वो रिस्ट्रेशन नहीं होरी फ्लॉर वाइस वह घर बेचने को जा रहे हम रो रहे हैं सारी जिनकी में 1965 से इतनी प्रॉब्लम थी तो दो बार कैसे जटाले जो वह मजबूरी दोका डड़ी जो कुछ हुआ दिके मेरी ब आप 65 सिटी रिए लौन ले लो आप लेंगर हो दंप्ञ्ऐं के लो बेंगल लो चृबीस घंटे पाणी देने कि लो और कर्जा और कर्जा ब्लत असला है हमें और आज बहां है हमारे बी माठीन के पह्ने के बिल भढ़ा रहे है और वहां कंल ayam लगोई में मैं आडवलीयो के प्रेजडेंट टूट्वांग कि कमल ब्राड कमल ब्राड हमारे हमारे दूर कहां जाना है यह हमारे सेक्टर में देख लो हमने कितनी बार यह फड़िया रेडिया ठुआने की कोशिच करीया है यह फिर यह पता निम्स पैसा लेते हैं किया है अगर एक ट्रभीक रूज चल सकता है उसका हर तो हरे को पता है चलान हो जैगा हमारा तो पोई lightning cross करता अगर यहां में कोई रूल हो यहां भी कोई रूल हो के इनका चलानख हो जएएगा यहां इतना गंदना पड़े हमारे सेक्टर में चलानी जाता बिल्कूल भी हमने कई बार उठाया है पर कोई इसका हल नहीं हुआ और मैडम खेर दस साल थे हमने दो बार अपने अपने सेक्टर में मेर बनाए हैं इन्हों ने कोई भी बीजेपी के हमने उनके करें हमारा एक कामनी और सकते नास कर दिया नोड़ी शायर का यह डर है किसी पार्टी से किसी पार्टी से आप अजी सार मैंने मेरा क्वेश्चन है चंडी कर दो कहते हैं स्मार्ट सिटी है पर चंडी कर जिए किचन वेस्ट गटिकां जादी आगया ओएगा जादी लगी बहते हुते हुते कटगटी और चेंज करके एक परले हान जिदना एक ही क्या थे लुट्र हो लाएख धुट्स भरारा जादी चाल दी है कि इसक्रेशन हो लाइगा थे मैए अ तो तो बाद बोला ने जो चाहिए नो और अग्राइब ने जो बड़ी होई है इन्हों क्यों नहीं नहीं चाहिए रहा डंपेगराउन कटाकडा के फौरर दे बेहस होते हैं दो साल एक बना जगा फेलों प्लेग्लाउन बना दें यहां उनुपार्क बना रहे हैं सब सारी ब सब्सक्राइब बड़ी बात करने जा रहा हूं एक जून को एलेक्शन होना है जी एक जून को कॉंगरस ने दरबार साब पे टेंक चड़ाये थे आज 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 कोई आज लखा दी दादा देवेच्छ पंजाब को उजड़ा गया आज किस बैस पे सरदार को यह को वो हमें प्रेजन को देखना चाहिए सबसे पहली बात तो यह है कि देखो प्राइमनिस्टर केर फंड है मोदी जी 2014 से पहले टप टप के केंदेश प्राइमनिस्टर फंड का पैसा कहां लगाया है यह औडिट से बाहर कर दिया इसको आटी आई से बाहर कर दिया इनके तशार मेटा ने सप्रीम कोट में एफिडेवर दिया कि जो जनता को नहीं बताना चाहिए क्यों नहीं बताना चाहिए अभी शो क्रोड कमाने वाली कंपनी 1000 जार क्रोड चंदा दे रही है उसका उसका क्यों नहीं इनों ने अभी तक वो करवाई जाए अभी तक क्यों यह दिया कि इसकी सारी जांच हो प्राइम निस्टर है कहते हैं बहुत इमांदार हैं अगर अमांदार हैं तो जो यह चंदा लिया गया अलेक्र बॉन सो क्रोड कमान याली कंपनी 1000 क्रोड कैसे दे सकती है पदाए एक मिन पर मोद एक मिन विक्रम चोपड़ा चंडिगर टेरिटर कॉंगरस का ट्रेजरा मैं भाईयों की बात को बड़ा करता हूं इन्हों ने मेने भाईयों ने अभी बीजेपी वालों ने ये बोला है भी यहां पे हमने जो पहाड था कुड़े का पहाड वो 90% उड़ा दिये 10% रह गया है अगर 90% उट गया है तो मेरा खेल यहां के पहाड तो फिर कसोली के पहाड़ों से उपर होते दूसरी बात इन्ह हजार करोड़ में यहां बंती ठीक है वो जाते ही इनकी MP ने वो अब सुनता लो सुनता लो बाजी सुन लो ना आते ही इनकी MP ने वो सरब बंद करवा दिया और उसके बाद जो यह बात कर रहे हैं अभी इन्हों ने बात की 1984 की जो बात चेड़ रहे है एक जो उनकी मोदी जी के नाम पर वोट अज बिल्कुल नहीं पूरे हिंदोस्तान में बदलाओ आ रहा है क्योंकि तौफी के रैपर में कब तक आप किसी को पत्थर खलाते जाओगे आप जनता खाने वाले कुछ सकते हैं इसको कहते हैं पर चेह कर तक हैं उती कि और तफाय को तो goofy को कर तेना हम कह रहे हैं वह वह बगवान इस द decentralijd आप जो जो यत शेंधाना झ confirms शेंधार रहे हैं जो होडी है कर चुक meinen है 안ोगी कर तना ऩा ile माई नेम संदीब ला आइम सेक्टे पी यार डबले मैं ये कहना चाहता हूं मोदी जी ने बहुत साथ-दूस साल जब से वह आई हैं उन्हें टौफिया दी हम लोगे चूसी है हमने रज के सुसी है शाहर को बात बनेगी कि अब इस बार अगर वह आगए वह लोगी तरफिया देंगो लिए जो बार दान तोड़ दी हमारी सेथ खत्म कर देगी और कुछ नि बनेगा इसलिए हमें बदलाब चाहिए चेंज चाहिए हम तो कहते मरगे तंद्र साब आठ साल पर दान रहे हैं और वरने उनका एंपी उनकी वह कुछ नि करा सके अब लोग इतने प्रशान जाए किसी पर olगों को चैंज चाहिए तो मेरे जी जी देते हैं चेंज करते हैं पहले कानपूर से लुडियाना लुडियाना से चेंज करते हैं काम नई किया भाग का लोग में टारी दो हमाद ही पाई इस तरह की चाहन के चैंज हो लिए recollous इते हैं ऑडर जी मैं dragons दो बोट नहीं है क्या यह पता सकते हैं कि लुध्याना में एक तारीक को वह कॉंग्रेस के एक डालेंगे या हम आदमी पार्टी के एक डालेंगे यह सारे मुद्धे उठा रहे हैं यह दो लोकल इशू है एडमिस्रेशन के बसों की एडमिस्रेशन थे किसी एंपी का कोई हाथ अब पारी की रेट बुड़े उसने एडमिस्रेशन में बढ़ाए इनको यह दो पता ही नहीं होता है एडमिस्रेशन के बास क्या काम है और प्लिटिकल लीडर के बास क्या काम है यह मेरा मोहित महाजन है मैं कॉंग्रेस और आपसे एकी पूछ पूछ लाए पुछना जाता परदान मंत्री कहता है सतर हजार करोड़ रुपे का उसने अजीद पौवार ने गटाला किया और सुबह परदान मंत्री स्पीच देता है शाम को उसको अपने पार्टी जोएंड कराके मुख मंत्री बनाता है यह चंडीगर की बात आर्विंद केजरी वाल का लिकर्स कैम क अगने गार्ट केजवाल साथ जो है वह राम नीला में लिस्ट बढ़े के बैठते थे सोनिया गांधी राहूल गांधी शरत पवार अब आप लोग साथ में दिल्ली में साथ में यहां पेसाथ में पंजाब में नहीं यह खिच्री क्या यह गणत क्या है जबाब देदू इनको भगवान मांते हैं जो प्रधान मंत्री जो प्रधान मंत्री मुझरा शब्द इस्तेमाल करता अपने फाश्णों में जो हिंदू और को का मंगर सुट्र जीनने की बात करता है जो कहता है जो कहता है कि दो भैस हो एक बैस कॉंगर्स लेजाएगी ऐसे प्रधान मंत्री में इनकी महिला मोर्चा देख्स जो है पास में वो कह रही है कि मैं जो कॉंग्रेस का दफ्तर है वहां पर मैं सुरुचित है हमारे भाईयों हम जाट फैमली से हैं हमारे किसानों को मरवाया इतनी बुरी हाल तकरी साल साल किसान बैठे रहे उनकी कोई सनवाई नहीं हमारे बैन भाईयों के घरू जड़ गए हम इनको पोड़ सब्सक्राइब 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 अब सब्सक्राइब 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 अब जवाब सब्सक्राइब अब जवाब सब्सक्राइब सब्सक्राइब में हुआ अभी तक कश्मीर जलता रहा सतर साल में तुमने कश्मीर सेटल कर दिया था मानिपूर तुम्हें एक साल में लग रहा है पूरा पूरे नोर्ट इसमें आग लगा रखी थी इलेक्शन के लिए अब शांत है ना अब कोई आतंगवाद नहीं है आपने मावाद पूर कर दो थे में हें हिंदू सिको इनोने लराया अर्यांगा में रक्षन नगया कर दो ज्यांद करांदा में महिंगाही सेलेंडर में महिए सर्मेंगाई हैं अगर आप से सब्सक्राइब पूछQU dif एक मिनट इन से ये चीज़ बूचिए बगवान बगवान राम तो सब के अरादे हैं प्रतान प्रतिष्टा में कॉंग्रेस का कोई भी मंत्री या कोई भी पार्टी मेंबर खी नहीं पहुंचा बगवान राम की बात करते हैं आप ये बात बताईए कि बगवान सिरी राम को राजा दस्वाजी लेका है ने बाजपा वाले लेका है थे मैं से पूज़ना चाहता हूं ये बात कांग्रेस कांग्रेस बिल्कुल अपकी बार मनीश्टिवार अल ओबर इंडिया में ये जो चार सो पार का नारा दे रहे हैं यह कहीं 400 पार नहीं जा रहे हैं यह इव्येम में दिरूर अगर महीं करेंगे तो शादास पास हाज है एव्यवी जब यवियु चलते हैं सबस्भास होता है हारने जा रहे है यह शुरूव पूछ लीजिए अपनी इनकी 50 सीटे कौन से आने वाली वो तो कि ना दे देखी ऐसा है यह भी मेरे हमारे भाई है ठीक है हम भी मैं चाहिए कॉंग्रस यह बीजेपी बड़ी एक हेल्दी डिसकेशन होनी चाहिए और तथे पे डिसकेशन होनी चाहिए यह जो जनता जनार्द लग रहरा है आपको आप तो जनता बीच है वो इसलिए लग रहरा है क्यों हमारा जो चनाओail है ठीक है वह चंडीगड़ की जनता लड़ रही है चाहिए वह गाओं की चाहिए को बी islands ये शेर की ठीक has इन को भी मालू है और हमें भी मालू है और वाकी आने वाली सरकार जो हिंदोस्तान में होगी वो आप देखना इंडिया अलाइंस की होगी वो परधान मंतरी जी भी जान चुके जिस साब से उन्होंने अभी मौक ड्रिल करवाई है यह जो चीजे सारी सेट की जा रही है किसलिए स साइड होता है अगर ऐसा था तो फिर यहां यूएस से के स्टाइल से यहां पर प्रेजिदेंट जैसे चनाओ होते हैं तो पहले नाम अनौस करना पड़ते हैं यहां वो सिस्टम पब्लिक कंफ्यूज है ना सर कौन बनेगा राहूल गांधी बनेंगे केश्रिवाल बनेंग ने हुए ऊभी आब एक मिनिट एक इनकी बात से एक बात से में प्रगूल सहमत हूँ इन्होंने का चनाव जंता लड़ रही है वाक के चनाव जंता लड़ी है के मोदी जी को लाना या को तन आ आज मोदी जी का ही एक मुदा है कि नरेंदर मोदी आज इतनी बड़ी सक्षियत है कि उनके नाम के आसपास चुनाव हो रहा है सारा और दूसरी बात इन्होंने एक बात कई डेमोक्रेसी की उनीस सो संतालिस में तुरंत बात जब परदान मंतरी चुनने की बात आई तो वोट लटे पड़ी बाराँ वोटे पड़ी थी तीन इन्हों का रिजल्ट निकला नहरो को zero वोट थी बाराँ वोटे सरदार बटेल को थी और रिजल्ट का निकला नहरों परदान मंतरी यह नमो ना शुरुवात देश के जनम किसे ही शुरुवात नमो कैसी की हत्या करने की यह लोग करते हैं और उसके बाद अलजाओं दूसरों के लगाते हैं अधर जी चंदीगट सीट जो है भारती जनता पार्टी हमारे जो केंडिडिट है संजेट अंडन जी जितना उनको जन समर्थन मिल रहा है हम लोग पूर भामत के साथ केंदर में भी सरकार बनाएंगे और चंदीगट की सीट जीतके केंदर की जोली में टालेंगे एक था इनमें इतनी शम्तान नहीं है इन्होंने क्रोड़े रपया एक मिनट एक मिनट यारिक नौए एक अ क्योंट एक मिनट अब प्रश्ची में आपने नार आद्मी यहार से हूँ आपने चार दुर्फाइप पर तो अख्लेस पानी को दोले तो अच्छा काम कर रहा है वह सब दुन्या देख रहा है दुन्या देख रहा है लोग किता के समखता है वो बेटा के समखा जया था इतना पावे चंडी यड़ जैसे शहर में इन्होंने पानी के लिए 500 क्रोड का लोन 500 क्रोड तो पाविला सुरक्षा की निया है हाँ कि अध्य पादी के क्या सिबस्टा नहीं दिया है हर एक हर एक सुब्दा हम आदमी पाटी को दें चाहिए प्र अक्रीचल में है पपू के उपर बोलना चाहता हूं सिरफ जितना खरबोर बिल्कुल के आपने कलवा दिया ना खरबोर पया आपने पपू को बनाने में लगा दिया ना अगर वही जंता पर लगाते तो आज आपको ऐसे दर बदर ना दूर आपने सब्सक्रास कर था हो bends ना वाने सब्सक्राइब करा ने यूरा ना फूरे मैं सबस्क्राइब कि आपस्या कौने उतनों को सब्सक्राइब सबसे हो नेए उससे गुद कि अब समय नहीं यह डबल इंजन कहते हैं हमारे प्राइम मिनिसर कहते हैं कि 140 क्रोड मेरे हिंदोस्तानी है फिर जो ओपोजिशन का पीम बनता है सिएम बनता है उसको यह क्यों कहते कि डबल इंजन सरकार आएगी तो इसका मतलब जहां डबल इंजन निया वहाँ क्या ये फंड रोक लेती है ये बिल्कुल गलत बात है ये जो डबल इंजन की Gal hello sunshine का मतलब है कि powerful Guadi दोनों विक्ति एक दिशा में नाई पंजाब की बात कर ले किया आज वहां इकोणवी की डो दीए बात होती है कि डिली में करघ्यू में सरकार बढूरो दीए करजे के नीचे पैसा इनके अदेनेता जेल में है अदेनेता पहले लोग बाला हमें चाहिए लोग बाला आज दिली में लोग बाल कहा है आज पंजाम में लोग बाल कहा है बिल्कुल बशर्ते 400 बार हो रहा है कि चंडीगठ की शिट एक लाख से ज्यादा मार्जिन से जीतेंगे सबको आपने लिए तमाम नेताओं को भी आपने या अपनी राया हैं अपनी बातें लेकिन आखरी फैसला यहां कि आम जंता को करना है और आपसे अपील कि मत्दान के दिन अपने घरों से जरूर निकलिएगा वोट जरूर डालिएगा घर मी है इतियात के साथ निकलिए लेकिन निकलिए जरूर वोट जरूर डालिए ताकि जिनके दावेवादे हैं सबको पता चल पाए और दूद का दूद और पानी का पानी हो पाए बहुत धन्यवाद अमरुजाला.com पर हर बड़ी खबर के लिए बने रहेगा